Well guys, आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको IDFC first bank के अंदर एक zero balance saving account open करने का फुल प्रोसेस बताने वाला हूं कि कैसे आप यहां पे अपना अकाउंट ओपन करोगे। बहुत सारे लोगों को डाउट रहता है कि यहां पे IDFC bank के अंदर कोई भी जीरो बैलेंस अकाउंट नहीं होता है, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है। लेकिन अभी के समय में आपको यहाँ पे IDFC bank के अंदर एक जीरो बैलेंस सेविंग अकाउंट मिल जाता है, जिसको कि आप जैसे ओपन करते हो वैसे आपके यहाँ पे चेकबुक की फैसिलिटी, पासबुक की फैसिलिटी, ATM card की फैसिलिटी, मोबाइल बैंकिंग की फैसिलिटी, इंटरनेट बैंकिंग की फैसिलिटी, सारी फैसिलिटी मिल जाती है। और साथ ही साथ मैं ये भी बताने वाला हूं कि इस बैंक के अंदर आप यहाँ पे जीरो बैलेंस अकाउंट ओपन करते हैं तो आपको यहाँ पे क्या चार्जेस वगैरह पे करना होता है और साथ ही साथ आप इसको विदाउट चार्जेस वाले कैसे अकाउंट बना सकते हैं। तो चलिए फिर शुरू कर लेते हैं इस वीडियो के कैसे हम यहाँ पे अकाउंट ओपन कर लेंगे।
IDFC first bank में अकाउंट ओपन करने के लिए बेसिकली आपको लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप लिंक पे क्लिक करना और आपके सामने अकाउंट ओपनिंग का प्रोसेस सामने आ जाएगा, जिसमें कि सबसे पहले आपके यहाँ पे मोबाइल नंबर मांगा जाता है। यहीं पे अगर आप ध्यान से देखो तो आपको कहा जाएगा कि जो आपके आधार कार्ड से मोबाइल नंबर लिंक होता है वही नंबर फिल करने को। नीचे में आपका डेट ऑफ बर्थ पूछा जाएगा, जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ होता है आधार कार्ड और पैन कार्ड के अनुसार वही डेट ऑफ बर्थ आप यहाँ पे फिल करना। नीचे में आपकी ईमेल आईडी मांगी जाती है, जो भी आपका पर्सनल ईमेल आईडी है जिसको आप यूज करते होगे वही ईमेल आईडी फिल करना। आपके यहाँ पे पैन नंबर मांगा जाता है, जो भी आपके 10 अंक का पैन नंबर होता है उसको आप यहाँ पे फिल करना। फिर से आपके यहाँ पे 12 अंक की आधार नंबर मांगी जाती है, जो भी आपका आधार नंबर होगा आप उसको यहाँ पे फिल करना। उसके बाद नीचे में क्लिक here का ऑप्शन मिलता है, इस पर क्लिक करके सबसे पहले आप अपने आधार कार्ड के डिटेल को वेरीफाई कर लेना। आधार नंबर इंटर करने के बाद नीचे में आपको यहाँ पे एक गेट OTP का ऑप्शन मिलता है। सिंपल आप इस पर जैसे क्लिक करोगे वैसे आपके आधार कार्ड से जो भी नंबर लिंक होता है उस पर एक OTP send करा जाता है। आप उस OTP को इस बॉक्स में सबसे पहले फिल कर लेना। OTP fill करने के बाद आपके सामने वेरीफाई आधार का ऑप्शन मिलता है। सिंपल आप इस पर क्लिक करके सबसे पहले अपने आधार डिटेल को यहाँ पे वेरीफाई कर लेना। डिटेल वेरीफाई करने के बाद आपके सामने कम्युनिकेशन एड्रेस का ऑप्शन मिल जाता है, जिसमें कि आपके यहाँ पे पूरा डिटेल मिल जाता है। अगर डिटेल सही होता है तो आपके यहाँ पे इस बॉक्स में टिक करना होता है। फिर से नीचे में आप देख सकते हो कि यहाँ पे आपके एक और ऑप्शन मिलता है कि ये जो आपके आधार कार्ड के डिटेल पे IDFC first bank की सर्विस प्रोवाइड नहीं करता है। तो बेसिकली मैं एक गाँव से हूँ तो हो सकता है यहाँ पे IDFC first bank की सर्विस अवेलेबल नहीं होगी। आप जहां से भी होगे वहां पे ट्राई करना, आपके पिन कोड पे IDFC की सर्विस अवेलेबल मिल जाती है। तो जो भी आपका पिन कोड होगा पिन कोड फिल करना, सिटी फिल करना, एड्रेस फिल करना, एड्रेस लाइन 2 फिल करना। फिर आपके यहाँ पे प्रोफेशनल डिटेल पूछी जाती है, पर्सनल डिटेल पूछी जाती है। सबसे पहले आपके यहाँ पे ऑक्यूपेशन पूछी जाती है। अगर आप सैलरीड हो गए तो सैलरीड सेलेक्ट करना, सेल्फ एम्प्लॉयड हो गए सेल्फ एम्प्लॉयड। यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शन मिल जाते हैं, स्टूडेंट का भी ऑप्शन मिल जाता है। जो भी आप होंगे आप उसको यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हो। उसके बाद आपके यहाँ पे सोर्स ऑफ इनकम पूछी जाती है। यहाँ पे आपको 3 ऑप्शन मिल जाता है। सबसे पहला सैलरी का, सेकंड में फैमिली वेल्थ का और थर्ड में सेविंग का। आप यहाँ पे सेविंग सेलेक्ट कर लेना। अगर जॉब करते होगे तो आप यहाँ पे सैलरी भी सिलेक्ट कर सकते हो। यहाँ पे आपकी ग्रॉस एनुअल इनकम पूछी जाती है, मतलब कि सालाना आपकी आय कितनी होती है। जो भी आपकी सालाना आय होगी आप उसको यहाँ पे इंटर करना। उसके नीचे में आपके यहाँ पे माता जी का नाम पूछा जाएगा, जो भी आपका माता जी का नाम होगा आप उसको यहाँ पे फिल करना। नीचे में आप यहाँ पे देख सकते हो कि बेसिकली IDFC first bank के अंदर दो अकाउंट्स मिल जाते हैं। सबसे पहला होता है 10,000 मेंटेन वाला अकाउंट और सेकंड में आपको मिल जाता है 25,000 मेंटेन वाला अकाउंट। ऐसे तो अभी के समय में 25,000 मेंटेन वाला अकाउंट बहुत ही ज्यादा लोग यूज कर रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे अगर पैसे मेंटेन करते हैं तो आपको यहाँ पे सारा कुछ की फैसिलिटी फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाती है।
जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो कि 10,000 अकाउंट मेंटेन करने में आपके यहाँ पे वीजा का क्लासिक डेबिट कार्ड मिलता है। वहीं अगर आप 25,000 वाला अकाउंट ओपन करोगे तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि वीजा का प्लेटिनियम डेबिट कार्ड मिल जाता है। वहीं एयरपोर्ट लॉन्ज एक्सेस की बात करें तो आप देख सकते हैं कि 10,000 मेंटेन वाला में आपके यहाँ पे एक्सेस नहीं मिलता है। वहीं 25,000 वाला अकाउंट ओपन करते हैं तो आपके यहाँ पे क्वार्टरली मतलब कि 6 महीना में एक बार लॉन्ज एक्सेस मिल जाता है। साथ ही साथ आपके यहाँ पे टाटा के ब्रांड से दोनों कार्ड पे आपको छूट मिल जाते हैं, यात्रा पे भी आपको छूट मिल जाते हैं, मंत्रा पे भी आपको छूट मिल जाते हैं। और आप यहाँ पे 10,000 वाला अकाउंट ओपन करते हो और आपके यहाँ पे वीजा क्लासिक डेबिट कार्ड मिलता है तो डेबिट कार्ड के साथ आपको 5 लाख का एक्सीडेंटल इंश्योरेंस मिल जाता है। वहीं यहाँ पे 25,000 वाला अकाउंट ओपन करते हो तो इसका 7 गुना आपको 35 लाख का एक्सीडेंटल इंश्योरेंस मिल जाता है। फिर से आपके यहाँ पे 10,000 वाले अकाउंट में एक दिन में आप यहाँ पे 1 लाख तक का डोमेस्टिक कैश विड्रॉल कर सकते हैं किसी भी ATM पे जाके। वहीं अगर आप 25,000 वाला अकाउंट ओपन करते हैं तो आपके यहाँ पे 2 लाख तक की कैश विड्रॉल की सुविधा आपको मिल जाती है, जो कि आपको एक दिन के अंदर मिल जाता है। डेली परचेज लिमिट की बात करें तो आपको यहाँ पे 10,000 वाला यानी कि क्लासिक डेबिट कार्ड के अंदर 4 लाख की मिल जाती है। वहीं आपको प्लेटिनियम डेबिट कार्ड के अंदर 6 लाख की मिल जाती है। परचेज प्रोटेक्शन आपके यहाँ पे 50,000 तक का और यहाँ पे आपको 1 लाख का मिल जाता है। ईयर एक्सीडेंटल कवर आपको क्लासिक डेबिट कार्ड पे 30,000 का, वहीं प्लेटिनियम डेबिट कार्ड पे 1 करोड़ का आपको मिल जाता है। और सबसे बड़ी बात ऊपर में ही आपको मिल जाता है कि अगर आप इस अकाउंट में पैसे मेंटेन करते हैं तो आपको यहाँ पे बहुत ही ज्यादा इंटरेस्ट रेट सेविंग अकाउंट आपको मिल जाते हैं, जो कि आपको दूसरे किसी भी बैंक में नहीं मिलेंगे। तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि आपके यहाँ पे 7.25% का इंटरेस्ट रेट पर मंथ आपके यहाँ पे मिल जाता है। और ये जो भी इंटरेस्ट होता है मंथली बाय मंथली आपके अकाउंट में क्रेडिट कर दी जाती है। और पैसे मेंटेन करने पे आपके यहाँ पे zero charges on all service, मतलब कि आपको जितनी भी सर्विस मिलती है उस पर एक भी रुपए के चार्जेस आपसे नहीं ली जाती है। आपको यहाँ पे free of cost debit card मिल जाता है, free of cost ATM card मिल जाता है, फ्री ऑफ कॉस्ट चेकबुक मिल जाती है। ये सब सारी फैसिलिटी आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाती है। बस आपको अपने खाते में पैसे मेंटेन करने होते हैं। वहीं नीचे में नॉमिनी का अपडेशन मिल जाता है। अगर आपको नॉमिनी ऐड करना होगा तो यस वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे, अगर नॉमिनी नहीं अपडेट करना होगा तो नो वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दोगे। हम यहाँ पे नॉमिनी अपडेट नहीं कर रहे हैं। यही नीचे में आपको Disclaimer मिल जाता है, मतलब कि आपके यहाँ पे कुछ टर्म एंड कंडीशन मिल जाते हैं, जिसमें कि सबसे पहले आपके यहाँ पूछा जाता है कि RBI guideline के अनुसार आप किसी भी पॉलिटिकल पार्टी से एक्सपोज नहीं होना चाहिए, मतलब कि अगर आप किसी पॉलिटिकल पार्टी से होंगे तो आप यहाँ पे अकाउंट ओपन नहीं कर सकते हैं। तो ये सब सारी कुछ आपको डिटेल मिल जाती है जो कि आप देख सकते हैं। और यहीं पे आपको बताया जाता है कि 30 दिन के अंदर अगर आप अपना फुल KYC complete कर लेते हो तो जितने भी आपको बैंक की फैसिलिटी मिल जाती है आपसे उस पर किसी भी प्रकार की चार्जेस नहीं मिल जाती है। मतलब ये जो आपकी IDFC के अकाउंट हो जाती है fully zero balance saving account बन जाती है। यहीं पे आपको कुछ चार्जेस वगैरह मिल जाते हैं जिसको कि आप यहाँ पे चेक कर सकते हो। और फिर सारी डिटेल फिल करने के बाद नीचे में आपको यहाँ पे प्रोसीड टू ओपन अकाउंट का ऑप्शन मिलता है। सिंपल आप इस पे जैसे ही क्लिक करोगे वैसे आपका अकाउंट ओपन हो जाता है और आपके यहाँ पे अकाउंट की डिटेल जैसे कि कस्टमर आईडी, अकाउंट नंबर वगैरह मिल जाता है। तो यहाँ पे एक बार अच्छी से सारी डिटेल फिल करेंगे और यहाँ पे आप सोच समझ के ओपन अकाउंट वाले ऑप्शन पे आप क्लिक करोगे।
तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि हमारे केस में कंग्रेचुलेशन का मैसेज हमें यहाँ पे मिल चुका है। हमारा कस्टमर आईडी यहीं पे मिल जाता है और अकाउंट नंबर भी यहीं पे मिल जाता है। मतलब कि हमारे यहाँ पे 100% जो है अकाउंट ओपन हो चुका है। बस आपके यहाँ पे इस अकाउंट को फुल्ली कंप्लीट ओपन करने के लिए, पूरा फीचर अनलॉक करने के लिए आपको video KYC simply complete करना होता है। वीडियो KYC कैसे आप कंप्लीट कर सकते हो, यहाँ पे आप सबसे पहले देख लो। यहीं पे आपको 3 स्टेप मिल जाते हैं जिसमें कि बताया जाता है कि आप अपना KYC कैसे कंप्लीट करोगे। KYC complete करने के लिए सबसे पहले आपके यहाँ पे IDFC first bank का मोबाइल बैंकिंग एप्लीकेशन को डाउनलोड करना होगा और जिस भी सिम से आप अपना अकाउंट ओपन करते हो उसी सिम से आपको वैलिडेट करके एप्लीकेशन में लॉगिन करना होगा। एप्लीकेशन में जैसे ही लॉगिन करोगे वैसे ही आपके यहाँ पे अकाउंट नंबर, आपकी कस्टमर आईडी मिल जाती है। वहीं पर आपको इस प्रकार का स्टार्ट video KYC का ऑप्शन मिलता है। सिंपली आपको क्लिक करके अपना वीडियो KYC complete कर लेना होता है। वीडियो KYC पे जैसे ही आप क्लिक करोगे वैसे आपके आधार कार्ड से जो भी फोन नंबर लिंक होता है उस पर एक OTP send करा जाता है। आप सबसे पहले OTP verify कर लेना। उसके बाद आपके सामने वीडियो KYC का ऑप्शन आता है। देखिए वीडियो KYC में होता क्या है, जैसे आप व्हाट्सएप पे किसी से वीडियो कॉल के थ्रू बात करते हो वैसे ही आपसे IDFC first bank के कोई भी एक एजेंट वीडियो कॉल पे जुड़ेंगे और आपके वहां पे कुछ डिटेल वेरीफाई करी जाती है। आपके यहाँ पे पैन कार्ड दिखानी होती है और एक आपको लाइव सिग्नेचर करके अपलोड करनी होती है। बस आपकी वहां पे वीडियो KYC complete हो जाती है और आपकी IDFC first bank की सारे फीचर अनलॉक हो जाती है। तो सिंपली आप इस प्रोसेस को फॉलो करके IDFC first bank के अंदर एक अपना zero balance saving account open कर सकते हो। दोस्तों वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लो ताकि बैंकिंग और फाइनेंस से रिलेटेड वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके।